हाय मेरे फूडी लवर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाला chocolate loaded cake. Chocolate loaded cake, ये जो cake है जितना दिखने में अच्छा है उतना ही ये खाने में स्वादिष्ट है। और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। तो टाइम वेस्ट किए बिना chocolate Loaded Cake बनाना शुरू करते हैं। लेट्स सी।
तो फ्रेंड्स, जैसा आज मैं बना रही हूँ cake, तो केक बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया एक microwave सेफ बाउल और उसमें तोड़ दिया है ये एक अंडा। और अंडा तोड़ने के बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। तो इसमें मैं डालूँगी तीन चम्मच चीनी। आप सिर्फ माप का ध्यान रखें और अपने हिसाब से उसे कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो तीन चम्मच चीनी डालने के बाद इसे हम अच्छे से फेंट देंगे। और अब इसे हम डालेंगे तीन चम्मच ही ऑयल। ऑयल का आप सिर्फ इतना ख्याल रखें कि उसमें कोई स्मेल ना हो। मस्टर्ड का ऑयल ना डालें वरना आपका cake ख़राब हो जाएगा, उसमें एक स्मेल होती है। और ऑयल डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। कितना मिक्स करेंगे कि अंडा, चीनी और तेल आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये तीनों चीज़ें मिक्स हो गई हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे मिल्क मेड। तो मैंने इसमें तीन चम्मच चीनी डाली थी, तो इसके अंदर जाएगा पाँच चम्मच मिल्क मेड, जिससे इसकी परफेक्ट स्वीटनेस आपको cake के अंदर मिलेगी। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम आधा कप दूध। और आधा कप दूध डालने के बाद भी इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें हम डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है मैदा। तो एक कटोरी डालेंगे इसके अंदर मैदा और अपने हिसाब से कम और ज़्यादा करते हुए इसमें तीन चम्मच डालूंगी मैं कोको पाउडर। आपको अगर ज़्यादा डार्क खाना है तो चार चम्मच कर दीजिएगा और नहीं तो तीन चम्मच में काफ़ी अच्छा chocolate cake बनके तैयार हो जाता है। और इसे अच्छे से छान लेंगे। छानने के बाद जो थोड़े बहुत इसमें कण होंगे उन्हें आप निकाल दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। बिल्कुल एक स्मूथ बैटर बना के तैयार कर दीजिएगा जैसा मैंने किया है। तो हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो चुकी है। अब इसके अंदर डालेंगे हम बेकिंग पाउडर। तो मैं डाल रही हूँ इसमें हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और जो स्पून का बैक साइड होता है उससे थोड़ा सा डाल देंगे हम लेकर बेकिंग सोडा और इसमें पिंच ऑफ डाल देंगे सॉल्ट और इन तीनों चीज़ों को डाल के भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर इस टाइम आपको लग रहा हो कि आपका बैटर थोड़ा पतला है या टाइट हो गया है तो आप इसमें थोड़ा बहुत दूध और डाल सकते हैं। लेकिन मेरा बैटर बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है, तो आपको भी ऐसा बैटर ही एकदम तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिएगा और जो आज पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिएगा। तो हमारा ये बैटर बन के हो गया बिल्कुल तैयार। अब इसे हम डालेंगे microwave में। आज ये जो cake है सिर्फ 5 मिनट में बन के तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, microwave में डालने से पहले अगर आप इसे और ज़्यादा चॉकलेटी बनाना चाहते हैं तो इसमें और ज़्यादा चोको चिप ऐड कर दें, नहीं है तो आप चॉकलेट भी डाल सकते हैं। तो मैंने ये डाल दिया इसमें चोको चिप और इसे एक बार कर दिया टैप और टैप करने के बाद सीधे से डाल दिया मैंने microwave के नॉर्मल मोड पर ही 5 मिनट के लिए। और 5 मिनट के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारा cake किस तरह से बनके तैयार होगा। ये बहुत ही जल्दी बनके तैयार होता है और जितनी जल्दी ये बनता है उतनी जल्दी ये ख़त्म भी हो जाता है। तो अब ये 5 मिनट हो चुके हैं, आपको दिख रहा होगा हमारा cake बनके हो गया तैयार। अब मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखो कैसा लग रहा है आपको हमारा ये चॉकलेट केक। लेकिन अभी ये chocolate Loaded Cake नहीं हुआ है, इसमें अभी और भी चीज़ें बाकी हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो ये हमने cake को निकाल दिया microwave से बाहर। अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन जैसा मैंने कहा कि आज मैं इसे बना रही हूँ लोडेड, तो उसके लिए इसे इस बाउल से मुझे बाहर निकालना ज़रूरी है। तो ये आपको दिख रहा होगा ये इस टाइम बहुत स्पंजी और दिखने में भी बहुत चॉकलेटी बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो ठंडा होने के बाद आप एक ले, ले नाइफ़ और उस नाइफ़ से चारों तरफ से इस तरह से घुमा दें, जिससे कि अगर cake थोड़ा बहुत भी आपके बाउल के अंदर लगा हो तो वो अपनी जगह छोड़ दे और फिर एक प्लेट पे इसे इस तरह से पलट दें। तो ये हमारा cake इस तरह से बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसे हम कर देंगे सीधा। तो ये हमने cake को कर दिया सीधा। तो इस टाइम हमारा cake बन के हो गया तैयार। आप इसका मज़ा ऐसे भी चाय के साथ ले सकते हैं, लेकिन आज मैं बना रही हूँ इसे चॉकलेट लोडेड, तो उसके लिए भी और प्रिपरेशन बाकी है। तो उसके लिए मैंने ले लिया चॉकलेट। तो ये मैंने लिया 100 ग्राम चॉकलेट और इस चॉकलेट को हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे।
और कट करने के बाद हम लेंगे एक कटोरी में गरम दूध। हमें उतना गर्म दूध लेना है कि जिसमें हम उंगली डालें तो वो अच्छे से गर्म फील हो। तो ये मैंने ले लिया आधा कप गर्म दूध और इसमें हम डाल देंगे सारी चॉकलेट को, क्योंकि हमें चॉकलेट को मेल्ट करके एक गनाश तैयार करना है पहले। तो ये मैंने सारी चॉकलेट डाल दी है इसके अंदर और आधा इंच बटर का टुकड़ा भी डाल देंगे साथ में और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि ये तीनों चीज़ें आपस में अच्छे से घुल ना जाएँ। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अगर थोड़ा बहुत बचा है तो कोई नहीं, वो भी हम अच्छे से यूज़ हो जाएगी, रखे रखे भी ये मेल्ट हो जाएंगे। तो अब ये जो हमारा चॉकलेट का लिक्विड है इसे हम रख देंगे साइड में थोड़ा ठंडा होने के लिए। और अब ये जो हमारा cake है इसको लेंगे और एक फोक से इस तरह से इसमें ऊपर से होल कर देंगे, जिससे कि हमारे cake के अंदर हम जो भी चॉकलेट डालें वो अंदर तक चली जाए और cake के अंदर सॉफ्टनेस ज़्यादा हो जाए। तो ये मैंने इसमें अच्छे से होल कर दिए हैं। अब लेंगे हम एक चाकू और चाकू से इस cake को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। वैसे तो ये cake 5 मिनट में ही बनके तैयार है, हो जाता है और हो भी चुका है, आप लोगों ने देखा होगा। लेकिन आज मैं इसे चॉकलेट लोडेड बना रही हूँ, इसलिए आप लोगों का टाइम लग रहा है। आप चाहें तो स्टार्टिंग में जैसे ये 5 मिनट में बनके तैयार हुआ था वैसे भी खा सकते हैं और अपनी पसंद से इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं। तो दो पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद एक बार फिर से फोक से हम इसमें इस तरह से होल कर देंगे। अब ये जो हमारे पास चॉकलेट लिक्विड है इसे इस तरह से डाल देंगे कि हमारा cake का इसे अच्छे से अपने अंदर ऑब्जॉर्व कर ले। तो ये मैंने बहुत सारी चॉकलेट दोनों केक्स के ऊपर डाल दी है। तो दोस्तों यकीन मानो अगर आपने एक बार ये cake बना लिया तो आपके बच्चे वीक में अगर दो बार ना बनवाएं तो कहना। और ये इतनी जल्दी बन के तैयार होता है और इतना अच्छा लगता है कि सबका मन करता भी है कि इसे बना लो। और अब इन दोनों हिस्सों को फिर से हम एक के ऊपर एक रख देंगे। तो दोनों पार्ट्स को अच्छे से सेट करने के बाद हम लेंगे एक दूसरा बाउल, थोड़ा बड़ा बाउल, जिसमें हम इसे अच्छे से चॉकलेटी सेट करेंगे। तो ये मैंने इस पर रख दिया है और जो हमारे पास चॉकलेट गनाश बनके तैयार हुई है वो थोड़ी इस टाइम गाढ़ी भी हो गई है, उसे हम इस तरफ से अच्छे से पोर कर देंगे, जिससे कि ये अच्छे से अंदर तक तो पी ले और साइड से भी अच्छे से चॉकलेट सारे cake के ऊपर लग जाए। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि ये इस टाइम कितने अच्छे से सारी चॉकलेट cake के अंदर ऑब्जॉर्व हो गई है और पूरी तरह से हमारा cake चॉकलेट ही दिख रहा है। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी और ग्रेट की हुई चॉकलेट डाल देंगे और थोड़े से चोको चिप, जिससे ये और ज़्यादा आपको चॉकलेटी नज़र आएगा। तो ये मैंने खूब अच्छे से इसके ऊपर ग्रेट की हुई चॉकलेट डाल दी है। अब हमें जिसमें इसे सर्व करना है उस प्लेट पे निकाल लेंगे। तो प्लेट पे इसे आप ध्यान से निकालें, पर उससे पहले इसे आधे घंटे के लिए आप कहीं साइड में रख देना, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। और फिर एक पलटे की हेल्प से इसे इस तरह से लेकर अपनी उस दूसरी प्लेट पे रख दीजिएगा। तो आप लोगों को दिख रहा होगा ना कि कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। और नाइफ़ से इस तरह से आराम से पलटे को निकाल लीजिएगा। और इसे ज़्यादा खूबसूरत दिखाने के लिए ये मेरे पास है चॉकलेट कोन, आप उन्हें इस तरह से रख दें। आप अपनी मर्ज़ी से चाहें तो इस पर फ्रूट्स भी लगा सकते हैं या कोई और वाइट चॉकलेट से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा तो ये चॉकलेट Loaded Cake बनके तैयार हो गया है, जिसे हमने सिर्फ 5 मिनट में आज बनाया है microwave के अंदर। आशा करती हूँ आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी।
अगर आपको मेरे ये microwave के chocolate cake की रेसिपी पसंद आई हो तो, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और एंजॉय कीजिए chocolate Loaded Cake.